केंद्र की मोदी सरकार वक्फ बोर्ड एक्ट में अमेंडमेंट यानी कि संशोधन करने जा रही है। माना जा रहा है कि मोदी सरकार नए कानून के जरिए वक्फ बोर्ड के अधिकारों को कम करना चाहती है। कहा जा रहा है कि केंद्र सरकार वक्फ बोर्ड की किसी भी संपत्ति को अपना बनाने की शक्तियों पर कंट्रोल करना चाहती है। Waqf asset management system of India के मुताबिक देश में कुल 30 वक्फ बोर्ड हैं। इनमें से ज्यादातर के मुख्यालय देश की राजधानी दिल्ली में है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वक्फ बोर्ड के पास करीब 9 लाख एकड़ से ज्यादा की संपत्ति है। जमीन के मामले में वक्फ बोर्ड तो देश का तीसरा सबसे बड़ा बिग लैंड ओनर है। वक्फ बोर्ड से ज्यादा जमीन सिर्फ के रेलवे और सशस्त्र सुरक्षा बलों के पास है। लेकिन क्या आपको पता है कि आखिरकार वक्फ बोर्ड क्या है, कैसे काम करता है वक्फ बोर्ड, आखिर वक्फ बोर्ड के पास किस तरह की शक्तियां हैं? नमस्कार दर्शकों, आप देखें द न्यूज़ 15 और आपके साथ मैं सुम्बिका। तो चलिए पहले बात करते हैं कि आखिर वक्फ बोर्ड क्या है। वक्फ की बात करें तो यह अरबी भाषा से लिया गया शब्द है। इसका मतलब होता है भगवान यानी खुदा के नाम पर किसी वस्तु या परोपकार के लिए दान किया गया धन। यही नहीं, इसमें कोई भी मुस्लिम समुदाय का शख्स धन, मकान, जमीन या फिर कोई भी कीमती वस्तु वक्फ को दान कर सकता है। वक्फ का मतलब होता है अल्लाह के नाम, यानी ऐसी जमीनें जो किसी व्यक्ति या संस्थान के नाम नहीं है। वक्फ बोर्ड का एक सर्वेयर होता है, वही तय करता है कि कौन सी संपत्ति वक्फ की है और कौन सी नहीं। इसके तीन आधार होते हैं। अगर किसी ने अपनी संपत्ति वक्फ के नाम कर दी, अगर कोई मुसलमान या मुस्लिम संस्था की जमीन लंबे समय से इस्तेमाल कर रहा है या फिर सर्वे में जमीन का वक्फ की संपत्ति होना साबित हुआ। वक्फ बोर्ड मुस्लिम समाज की जमीनों पर कंट्रोल रखने के लिए बनाया गया था, जिससे इन जमीनों के मिसयूजेस को रोकने और गैर कानूनी तरीके से बचने पर रोक के लिए बनाया गया था। अब बात करते हैं कि आखिर कैसे काम करता है वक्फ बोर्ड। वक्फ बोर्ड देश भर में जहां भी कब्रिस्तान की घेराबंदी करवाता है, उसके आसपास की जमीन को भी अपनी संपत्ति करार दे देता है। इन मजारों और आसपास की जमीनों पर वक्फ बोर्ड का कब्जा हो जाता है, क्योंकि उन्नीस सौ पंचानवे का वक्फ एक्ट कहता है कि अगर वक्फ बोर्ड को लगता है कि कोई जमीन वक्फ की संपत्ति है तो यह साबित करने के लिए जिम्मेदारी उसकी नहीं है, बल्कि जमीन के असली मालिक की होती है कि वो बताए कि कैसे उसकी जमीन वक्फ की नहीं है। उन्नीस सौ पंचानवे का कानून यह जरूर कहता है किसी निजी संपत्ति पर वक्फ बोर्ड अपना दावा नहीं कर सकता, लेकिन यह तय कैसे होगा कि संपत्ति निजी है? अगर वक्फ बोर्ड को सिर्फ लगता है कि कोई संपत्ति वक्फ की है तो कोई दस्तावेज या सबूत पेश नहीं करना है। सारे कागज और सबूत उसे देने हैं जो अब तक दावेदार रहा है। कौन नहीं जानता कि कई परिवारों के पास जमीन का पुख्ता कागजात नहीं होता है। वक्फ बोर्ड इसी का फायदा उठाता है क्योंकि उसे कब्जा जमाने के लिए कोई कागज नहीं देना है। अब आखिर समझते हैं कि वक्फ बोर्ड को मिली कौन सी शक्तियां हैं, कौन कौन सी शक्तियां हैं जो वक्फ बोर्ड के पास है। अगर आपकी संपत्ति को वक्फ की संपत्ति बता दी गई तो आप उसके खिलाफ कोर्ट नहीं जा सकते। आपको वक्फ बोर्ड से ही गुहार लगानी होगी। वक्फ बोर्ड का फैसला आपके खिलाफ आया तब भी आप कोर्ट नहीं जा सकते, तब आप वक्फ ट्राइब्यूनल में जा सकते हैं। इस ट्राइब्यूनल में प्रशासनिक अधिकारी होते हैं, उसमें गैर मुस्लिम भी हो सकते हैं। वक्फ एक्ट का सेक्शन 85 कहता है कि ट्रिब्यूनल के फैसले को हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में भी चुनौती नहीं दी जा सकती। आपको बता दें कि देश में एक सेंट्रल और 32 स्टेट वक्फ बोर्ड है। जी हाँ, देश में एक सेंट्रल वक्फ बोर्ड है और 32 स्टेट बोर्ड है। केंद्रीय अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री सेंट्रल वक्फ बोर्ड का एक्स ऑफिशियो प्रेसिडेंट होता है। अब तक की सरकारों में वक्फ बोर्ड अनुदान किया जा रहा है। मोदी सरकार में भी वक्फ को लेकर उदारता दिखाई गई। सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने नियम बनाया कि अगर वक्फ की जमीन स्कूल, अस्पताल आदि बनते हैं तो पूरा खर्च सरकार का होगा। ये तब हुआ जब मुख्तार अब्बास नकवी के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री थे। मोदी 3.0 सरकार अब वक्फ बोर्ड की शक्तियां कम करने का प्लान बना चुकी है। वक्फ बोर्ड के असीमित अधिकारों पर लगाम की दिशा में केंद्र सरकार ने संशोधन प्रस्तावित किए हैं। इसमें वक्फ संपत्तियों का मैंडेटरी वेरिफिकेशन शामिल है। इसमें संपत्तियों के दुरुपयोग पर रोक लगाने की कोशिश होगी। देश भर में 8.7 लाख से अधिक संपत्तियां, कुल मिलाकर लगभग 9.4 लाख एकड़ वक्फ बोर्ड के अधिकार क्षेत्र में है। प्रस्तावित संशोधन के तहत वक्फ बोर्ड के दावों का अनिवार्य रूप से वेरिफिकेशन किया जाएगा। ऐसा ही एक अनिवार्य वेरिफिकेशन उन संपत्तियों के लिए भी प्रस्तावित किया गया है जिनके लिए वक्फ बोर्ड और व्यक्तिगत मालिकों ने दावा और जवाबी दावे किए हैं। संशोधन विधेयक यानी कि अमेंडमेंट बिल 5 अगस्त को संसद में पेश हो सकता है। अब इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही देखते रहिए द न्यूज़ 15। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।